जय हिंद, स्वागत है आपका हमारे epathasahala center YouTube channel में। आज हम करने वाले हैं प्रतिशत की क्लास और ये बे, बहुत बेसिक क्लास होगा। बेसिक के साथ साथ हम इतना शॉर्टकट बताएंगे आपको कि यदि आप पहली बार भी पढ़ रहे हैं ना प्रतिशत तो भी आप समझ जाएंगे। ठीक है, यदि चैनल पर नए हैं तो पूरे वीडियो पहले देख लीजिएगा, कंटेंट समझ आए तो ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिएगा। ठीक है, आज मुश्किल है, कल थोड़ा सा बेहतर होगा, बस उम्मीद मत छोड़ना, भविष्य जरूर बेहतरीन होगा। इसी प्रकार आप हमारे साथ तैयारी करते रहिए। आज सबसे पहला प्रश्न हम लेते हैं कि यदि एक मशीन की जो कीमत है सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत बढ़ जाने के बाद उनचास सौ रुपये हो जाती है, मतलब चार हजार नौ सौ रुपये हो जाती है, तो मशीन की पहले कीमत क्या थी? ठीक है, तो कहा गया है कि हमको बता पूछा गया है कि इसमें मशीन की पहले कीमत क्या थी। ऐसे प्रश्नों को सॉल्व कैसे करेंगे, देखिए बहुत ही इजी वे में सॉल्व करना है। सबसे पहले हम यहाँ प्रतिशत की बात करेंगे तो प्रतिशत हमारे पास लिखा हुआ है सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत। जब भी हम प्रतिशत को फ्रैक्शन में चेंज करेंगे तो हम क्या करेंगे, प्रतिशत को जब भी फ्रैक्शन में चेंज करना होता है तब हम उसको सौ से भाग दे देते हैं। ठीक है, जब भी हम प्रतिशत को फ्रैक्शन में चेंज करेंगे तो उसको क्या करेंगे, सौ से भाग दे देंगे। सौ से भाग दे के क्या होगा, देखिए जैसे ही हम सौ से इसको भाग देंगे तो हमको मिल जाएगा एक बटा छः। अब ये करते कैसे हैं ये देख लीजिए। ठीक है, अब हम मैंने क्या कहा, इस प्रतिशत को मुझे सौ से भाग देना है तो ये हो जाएगा तीन गुना सौ। ठीक है, इसको पूरा सॉल्व करूंगा तो मुझे मिल जाएगा एक बटा छः। ये मेरा फ्रैक्शन वैल्यू हो गया। फ्रैक्शन को बहुत ध्यान से समझिएगा। देखिए ये सोलह सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत का मान ही एक बटे छः है फ्रैक्शन में, मतलब भिन्न में। भिन्न में लाना जरूरी क्यों था मैं आगे बताऊंगा आपको। ठीक है, अब जैसे देखते हैं तो जो नीचे वाला वैल्यू रहता है ये हमारा मूल वैल्यू रहता है या पहले की वैल्यू रहता है। ऊपर जो वैल्यू रहता है या वो हमारा हिस्सा कहा जाए, बढ़ो कम या ज़्यादा, ठीक है, या इसे प्लस हो सकता है या इसमें माइनस हो सकता है। लेकिन हमको क्वेश्चन में कहा गया है कि बढ़ गया है। जब भी कैसे कहा जाएगा कि बढ़ गया घट गया पहले बाद में, तो जब भी बढ़ा कहा जाए तो नीचे तो छः का छः रहेगा ही, इस छः और एक को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा सेवन। ठीक है, इस छः और एक को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा सेवन, मतलब मेरा वैल्यू आ गया। पहले कोई वैल्यू का दाम था छः रुपया, अब हो गया है सात रुपया। ठीक है, इस प्रश्न को यदि आप बाय ऑप्शन बनाना चाहें तो कैसे बनाएंगे, देखिए ये हमारा रेशियो ही है। नी, नीचे वाला क्या कहा, नीचे वाला मेरा पुराना वैल्यू है और नीचे ऊपर वाला मेरा नया वैल्यू है। ऑप्शन प्रश्न में पूछा क्या गया है कि मशीन की कीमत पहले क्या थी, तो मशीन की पहले कीमत क्या थी, छह रुपया, ऐसी छह रेशियो में। ठीक है, यदि मैं इसको रेशियो मान के चलूं तो पुराना वैल्यू मेरा क्या था, पुराना वैल्यू सॉरी ओल्ड वैल्यू मेरा क्या था, ओल्ड वैल्यू था मेरा छः और नई वैल्यू आ गई है, न्यू वैल्यू आ गई है सेवन। ठीक है, यदि आपने मुझसे रेशियो पढ़ा है तो यह आपको पता होगा, यदि रेशियो है तो रेशियो अपने मूल वैल्यू को पूर्ण रूप से काट देता है। जो रेशियो है अपने मूल वैल्यू को पूर्ण रूप से काट देता है। रे, रेशियो हमारा यदि ओल्ड छः है, पूछा कि हमारा छः है, तो वैसा कोई ऑप्शन जो छः से भाग हो जाए मेरा आंसर होगा। ठीक है, इकचालीस सौ छः से कभी भी भाग नहीं जाएगा, बयालीस सौ पचास छः से कभी भी भाग नहीं जाएगा और तिरालीस सौ भी छः से भाग नहीं जाएगा। अकेला बयालीस सौ है जो छः से भाग जाएगा। इस प्रकार आप क्वेश्चन को बिना सॉल्व करे बना सकते थे। इतना हिस्सा तो मैंने आपको जबरदस्ती बता दिया है ना, जैसे आप इतने स्टेप में आप बता सकते थे कि आपका आंसर क्या आने वाला है। ठीक है, अब कई बच्चों का सवाल होगा कि मैंने छः से मुझे कैसे पता चला कि ये भाग जाएगा, तो छः से भाग देने का रूल है कि दो और तीन से भाग दे जाना चाहिए, है ना। दो से भाग जाने के लिए आपका सम संख्या होना चाहिए, तो सभी संख्या सम है, सभी दो से भाग जाना चाहिए। तीन का भाग जाने का रूल है कि डिजिट सम, उसके जो डिजिट सम है यदि वो छह से भाग चला जाएगा तो पूरा वैल्यू छह से भाग चला जाएगा। यदि मैं तिरालीस सौ की बात करूं तो चार और तीन का ऐड होता है सात, जो छह से कभी भी भाग नहीं जाएगा। ऑप्शन सी में बात करें तो पाँच चार नौ, नौ दो ग्यारह, जो छह से कभी भी भाग नहीं जाएगा। एक और चार होता है पाँच, जो छह से कभी भी भाग नहीं, सॉरी तीन से कभी भी भाग नहीं जाएगा। और दो और चार ये होता है छह, और ये छह से भाग, ये जो है तीन से भाग चला जाएगा। मैंने इस ट्रिक का इस्तेमाल करके, है ना, मतलब डिवीजन मेथड का, भाज्यता का नियम लगा के मैंने इस प्रश्न को बना लिया। ठीक है, ये उनके लिए है जो फास्ट मेथड बनाना चाहते हैं या फिर ऑप्शन में किसी एक छः से भाग जा रहा है। इनकेस यदि छः से दो ऑप्शन भाग चला जाता है तो हमको प्रोसेस से बनाना ही पड़ता। अब प्रोसेस से कैसे बनाते हैं, देखिए यहाँ तक तो हम ले आए हैं, ठीक है, यहाँ तक तो हम ले आए हैं। हमको पूछा गया नया कीमत बढ़ बढ़ जाने के बाद कीमत कितना हो जाता है चार हजार नौ सौ, और बढ़ बढ़ने के बाद रेशियो में कितना कीमत है सात, तो सात बराबर हो जाएगा क्या उनचास सौ, बिल्कुल हो जाएगा। एक की वैल्यू निकालें तो ये हो जाएगा सात एकम सात और सात सत्ते उनचास, तो एक की वैल्यू आ गई सात सौ। ठीक है, जब एक की वैल्यू आ गई और पुरानी वैल्यू कितनी है छः है, तो छः को हम जैसे ही सात सौ से गुना करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा बयालीस सौ। तो यदि प्रोसेस से बनाना चाहते हैं तो प्रोसेस से बनाइए, लेकिन मेरा आपको सुझाव रहेगा यदि ऑप्शन में कोई एक ही वैल्यू कट रहा है तो आप एक ही वैल्यू को काट के आंसर ऑप्शन बना लीजिए और आपका आंसर इजिली बन जाएगा। अगला प्रश्न है, एक विद्यार्थी को एक परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए छत्तीस प्रतिशत अंक की जरूरत होती है, अर्थात ये हमारा पूर्णांक है, सॉरी पूर्णांक बोलता हूँ, ये हमारा एक लिमिट है कि हमको छत्तीस प्रतिशत अंक लाना ही लाना है, तब हम पास हो जाएंगे।
लेकिन वह विद्यार्थी चौबीस प्रतिशत लाया अंक लाया और अठारह प्रतिशत अंक से अनुत्तीर्ण हो गया। इसका मतलब है कि वो चौबीस प्रतिशत तो लाया लेकिन अठारह अंक और लाता तो वो पास हो जाता, और पास होने के लिए पासिंग मार्क्स कितना है, छत्तीस सॉरी छत्तीस प्रतिशत है। तो मैं क्या ये कह सकता हूँ क्या कि छत्तीस प्रतिशत बराबर चौबीस प्रतिशत प्लस अठारह। मैंने ऐसा क्यों लिखा, क्योंकि छत्तीस प्रतिशत एक पासिंग मार्क है, चौबीस प्रतिशत किसी बच्चे ने तो ला लिया लेकिन अठारह अंक कम हो गया। यदि किसी वैल्यू का चौबीस प्रतिशत में यदि मैं अठारह ऐड कर दूं तो वो छत्तीस प्रतिशत के बराबर होगा। क्वेश्चन का यही कहना है, ठीक है, प्रश्न का यही कहना है। अब देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। छत्तीस हो गया, ये मैं प्रतिशत लगा नहीं रहा हूँ ना, आप मान के चलिए कि प्रतिशत है। चौबीस को मैंने पक्षांतर किया और इधर बच गया मेरा अट्ठारह, ठीक है। छत्तीस और चौबीस, छत्तीस और चौबीस में माइनस करूँगा तो ये हो जाएगा बारह प्रतिशत बराबर अट्ठारह, ठीक है। तो मुझे एक प्रतिशत की मान निकालने के लिए मैं क्या करूंगा, बारह गुना अट्ठारह कर दूंगा। और मुझे निकालना क्या है, तो उत्तीर्ण होने के लिए कितना अंक ये निकालना है। यदि देखिए यहीं पे एक खेला है, याद रखिएगा, यदि मैंने इसे उत्तीर्ण होने अंक यदि मैंने इसे छत्तीस से गुणा कर दिया तो मुझे प्राप्तांक मिलेगा, है ना, मतलब सॉरी पासिंग मार्क्स मिलेगा। इन केस यदि मुझे कहा जाता कि ये प्रश्न कितने नंबर का था या फिर ये एग्जाम कितने नंबर का था, तो मुझे सौ से गुना करना रहता, क्योंकि हर अप, अपने आप में हंड्रेड प्रतिशत है और हमको हंड्रेड प्रतिशत नहीं निकालना है, हमको केवल पासिंग मार्क्स निकालना है, इसीलिए मुझे छत्तीस से गुना करना पड़ गया। आठ अठारह कम अठारह, अठारह बाईस, अठारह दिया, सॉरी मैंने शायद उल्टा कर दिया, क्या उल्टा हो गया, सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ थोड़ा सा मैंने लिखने में उल्टा कर दिया है, बाकी सब कुछ सही है, ठीक है। ये रहेगा हमारा अट्ठारह और नीचे आ जाएगा बारह, ठीक है, नीचे आ जाएगा बारह और ये हो जाएगा चौवन। बारह कम बारह, बारह दो चौबीस, बारह छत्तीस, बारह सोलह, बारह पचास, बारह बहत्तर, ठीक है। फिर यहाँ पे चौवन लिख दिया, फिर से गलती हो गई हमसे, ये हमारा छः छत्तीस आ जाएगा ना, क्या आ जाएगा ये छत्तीस आ जाएगा, ये छत्तीस है। बारह कम बारह, बारह चौबीस, बारह तिया छत्तीस, बचा हमारे पास अट्ठारह गुना तीन और अट्ठारह तिया चौवन। तो मेरा पासिंग मार्क्स कितना है, चौवन है, ऑप्शन नंबर सी। इस प्रकार से आपको फास्ट तरीके से बनाना है। अगला प्रश्न है, एक छात्र तीस अंक प्राप्त किया और पैंतालीस अंक से अनुत्तीर्ण हो गया, ठीक है। पहले प्रश्न में हमको दी हमको दे दिया गया था कि पासिंग मार्क्स छत्तीस प्रतिशत है, यहाँ नहीं दिया गया है। और जो दूसरा बच्चा है वो बयालीस नंबर लाता है और पैंतालीस अंक पर ज़्यादा ले आता है, ठीक है। तो हमको प्राप्त होने के लिए कितनी अंक की आवश्यकता थी, बस ये बताना है ना। तो यहाँ हम दो छात्र ले लेते हैं, एक ए है, ए ने क्या किया, तीस प्रतिशत तो लाया, ए ने नो डाउट प्रतिशत लाया, लेकिन पैंतालीस अंक से अनुत्तीर्ण हो गया। इसका मतलब यदि वो पैंतालीस और ले आता तो वो पास हो जाता।
दूसरे बच्चे जो बी है उसने क्या किया, बयालीस प्रतिशत ले आया, साथ में पैंतालीस ज्यादा ले आया, है ना। अगर पैंतालीस नहीं भी लाता तो भी उसका काम बन जाता, मतलब इसने पैंतालीस एक्स्ट्रा लाया है, इसलिए हम एक्स्ट्रा को माइनस करेंगे, ठीक है। अगला स्टेप हमारा क्या हो जाएगा, छोटे वाले वैल्यू को बड़े में माइनस कर देते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा बयालीस माइनस तीस बराबर पैंतालीस प्लस पैंतालीस, ठीक है। ये कितना हो जाएगा, बयालीस और तीस में माइनस करेंगे तो क्या बचेगा हमारे पास, बयालीस और तीस में माइनस करेंगे तो हमको बच जाएगा बारह प्रतिशत, ठीक है। बारह प्रतिशत का मान जो है नब्बे के बराबर हो गया, ठीक है। तो हमको निकालना कितना है उत्तीर्ण होने के लिए, सबसे पहले हम एक का वैल्यू निकालेंगे, एक का वैल्यू निकालेंगे तो नब्बे बटा बारह हो गया, ठीक है। अब किसी एक का मान निकाल लीजिए, यदि हम तीस प्रतिशत का मान निकालेंगे तो पैंतालीस जोड़ना होगा और बयालीस प्रतिशत का मान निकालेंगे तो पैंतालीस माइनस करना होगा। हम दोनों तरीका आपको बना के बता देते हैं। यदि हम तीस प्रतिशत निकालते हैं तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, छः कम छः, छः दूनी बारह और छः पंचे तीस, ठीक है। दो से काटेंगे तो ये पैंतालीस बार में कटेगा, आंसर हो जाएगा पैंतालीस और पाँच गुना पाँच में पच्चीस और पाँच चौके बीस और ये हो जाएगा दो सौ बाईस, सॉरी दो सौ पच्चीस, क्योंकि हमने कम वाला निकालना है। पैंतालीस यदि वो और लाता तो पास हो जाता, तो ये हो जाएगा पाँच पाँच दस, चार तीन सात और ये दो। यदि वो दो सौ सत्तर अंक लाता, मतलब इसका पासिंग मार्क्स कितना है, दो सौ सत्तर अंक है, ठीक है। अब हम इसी को दूसरे में लेके बनाते हैं, दूसरे में क्या लेके बनाते हैं, यदि वो बयालीस प्रतिशत लाता तब क्या होता, यदि हम बयालीस प्रतिशत मान के चलते तब क्या करते, ये देखिए छः कम छः, छः बारह, छः दूनी बारह, छः अठारह, छः चौक चौबीस, छः पंचे तीस, छः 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 सत्ते बयालीस, सात हो गया। फिर इसको हम पैंतालीस बार में चला जाएगा। अब पैंतालीस क्या हो जाएगा, पैंतालीस गुना सात, पैंतालीस गुना सात हो जाएगा तो सात पंचे पैंतीस का पाँच, हाथ का तीन, सात एवं सात, सात दूनी चौदह, सात तक सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस उनतीस तीस, अट्ठाईस है ना, उनतीस तीस इकतीस, ये हो गया हमारा इकतीस। चूंकि बयालीस प्रतिशत लाया था, पैंतालीस एक्स्ट्रा लाया तो पैंतालीस हम माइनस करेंगे। पैंतालीस यहाँ माइनस करना क्यों, क्योंकि यहाँ पे एक्स्ट्रा लाया था और यहाँ हमने जोड़ा था, ठीक है। तो पाँच से पाँच जीरो हो गया, ग्यारह में चार जाएगा तो बच जाएगा सात और ये हो जाएगा दो। देखिए दोनों स्थिति में दो सौ सत्तर आ गया। बस याद रखिएगा यदि कम प्रतिशत लाया रहेगा तो हमको जोड़ना पड़ेगा और अधिक प्रतिशत लाएगा तो हमको माइनस करना रहेगा। ये हमारा क्वेश्चन बनाने का तरीका है। अगला प्रश्न है, एक छात्र बीस प्रतिशत अंक प्राप्त किया और तीस अंक से अनुत्तीर्ण हो गया। दूसरे छात्र ने बत्तीस प्रतिशत अंक प्राप्त किए और अनुत्तीर्ण होने से बयालीस अधिक ले आए। सेम प्रश्न है, एक बच्चा है ए, इन्होंने क्या किया, बीस प्रतिशत लाया, ठीक है, प्लस यदि वो तीस और लाता तो पास हो जाता, ठीक है। दूसरा बच्चा कितना किया है, बत्तीस प्रतिशत लाया है, यदि वो बयालीस और लाता, सॉरी बयालीस अतिरिक्त ले आया है ना, बयालीस अगर वो नहीं भी लाता तो भी बात बन जाता।
ठीक है। अब इसको फिर से जैसे किए थे वैसे एक्साइट कर लीजिए, बत्तीस माइनस बीस प्रतिशत कर लीजिए बराबर बयालीस प्लस तीस, ठीक है, बयालीस प्लस तीस ये हो जाएगा बत्तीस और बारह करेंगे तो इसमें क्या आ जाएगा हमारा, यहाँ भी बारह हमारा शेष बच के आ जाएगा, ठीक है, बारह शेष बच के आ गया, बयालीस प्लस तीस हो जाएगा हमारा बहत्तर, ठीक है। अब इस प्रश्न में हमको एक ही लिख के बनाएंगे, एक के वैल्यू निकालेंगे तो बहत्तर को बारह से डिवाइड कीजिए, प्लस किसको युक्त हम बीस प्रतिशत ले लेते हैं तो ये हम बीस प्रतिशत का मान रखेंगे, बारह कम बारह किससे काटना पड़ेगा ये, तो छः से काटेंगे, दो दो से काटेंगे तो छः बार में, और दो से काटेंगे तो कितने बार में, ये दस बार। और काट सकते हैं क्या, बिल्कुल काट सकते हैं, तो दो से फिर काटेंगे तो ये तीन बार में और ये पाँच बार, ठीक है। तीन से बहत्तर कट जाएगा क्या, तीन से बहत्तर जो है आपके चौबीस बार में कट जाएगा। बचा हमारे पास कितना, ये चौबीस गुना पाँच is equal to पाँच चौके बीस, पाँच और पाँच दूनी दस, एक सौ बीस आ जाएगा। क्योंकि हमने छोटा वाला निकाला है, कम वाला निकाला है, तो इसमें क्या करेंगे, तीस को प्लस करेंगे, प्लस करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ पचास, मतलब हमारा पासिंग मार्क्स है एक सौ पचास। एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, एक उम्मीदवार ने कुल वैध वोटों का पचपन प्रतिशत वोट प्राप्त किया और बीस प्रतिशत अवैध हो गया, ठीक है। यदि कुल वोट पचपन सौ है तो दूसरे उम्मीदवार को कितना मिला। प्रश्न को थोड़ा घुमा दिया गया है, अब यहाँ से पढ़िए, है ना। एक उम्मीदवार को, सॉरी, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, एक उम्मीदवार को कुल वैध, यहाँ ना पढ़ के आप यहाँ पढ़ लीजिए, है ना, इसके बाद यहाँ पढ़िए तो चुनाव में जो बीस प्रतिशत वोट अवैध हो गए, यहाँ ऐसे पढ़िए ताकि आपको आसानी से समझ आए। दो दो उम्मीदवार थे, जितने वोटर थे उसमें से बीस प्रतिशत का वैध अवैध अवैध हो गया, ठीक है। उसके बाद एक उम्मीदवार को पचपन वोट मिला और यदि कुल वोट पाँच सौ पाँच हज़ार पाँच सौ है तो दूसरे उम्मीदवार को कितना मिला, ठीक है। फिर से पढ़ लीजिए, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, एक उम्मीदवार को कुल वैध का पचपन प्रतिशत मिला और दूसरे और बीस प्रतिशत वोट अवैध हो गए। यदि कुल वोट पचपन सौ है तो दूसरे उम्मीदवार को कितना मिला ये बताना है, ठीक है। सबसे पहले हम बना लेते हैं, एक दो उम्मीदवार थे ए और बी, ए और बी थे, ए को कितना मिला, ए को मिला पचपन प्रतिशत। सीधी सी बात, यदि ए को पचपन प्रतिशत मिला तो टोटल होता है कितना, सौ होता है। पचपन में सौ में पचपन गया, बचा पैंतालीस, ठीक है। पूछा क्या गया दूसरे उम्मीदवार को, तो बी को पैंतालीस मिला, यही पूछ रहा है, ठीक है। हमारे पास वोट कितने थे, टोटल वोट थे हमारे पास पचपन सौ, उसमें से क्या हुआ, बीस प्रतिशत अवैध हो गया, मतलब बीस प्रतिशत अवैध। देखिए टोटल यदि हम अपने आप में हंड्रेड प्रतिशत है वोट तो बीस तो गया, बचा कितना हमारे पास अस्सी प्रतिशत, तो पचपन का अस्सी प्रतिशत जो है वो वैध मत, और इस इस वैध मद में से इस वैध मद में से पैंतालीस प्रतिशत तो दूसरे को मिला है, हमको बताना है दूसरे उम्मीदवार को, तो दूसरे उम्मीदवार को मिला है पैंतालीस प्रतिशत। ये सब कर लीजिए, ये तीन जीरो काटना है तो एक दो और ये तीन जीरो कट गया, ठीक है, ये तीन जीरो काट दिए, पूरे पूरे सॉल्व कर लीजिए।
ये कटेगा हमारा दस है ना यहाँ पे, तो पाँच एक कम ये हो जाएगा पाँच दूनी दस और पाँच निया पैंतालीस, दो से काटेंगे तो ये चार बार में कटेगा, ठीक है। पचपन गुना चार गुना नौ, ठीक है, इसको पूरे को गुना करेंगे तो हमको मिल जाएगा उन्नीस सौ अस्सी, ये हो जाएगा हमारे पास उन्नीस सौ अस्सी, ये हमारा सही आंसर है। अगला प्रश्न है, एक उम्मीदवार में दो उम्मीदवार थे, ठीक है, एक चुनाव से दो उम्मीदवार हैं, आठ प्रतिशत मतदाताओं ने तो वोट ही नहीं डाला और जीतने वाले जो उम्मीदवार है कुल वोट का, देखिए क्या कहा गया है, थोड़ा बातों को समझते जाइएगा, यहाँ मतदाता नहीं कहा गया है, आठ प्रतिशत मतदाताओं ने वोट डाला ही नहीं, तो कितने प्रतिशत ने डाला, बयानवे प्रतिशत ने, ठीक है। और तो कुल वोट मतलब बयानवे प्रतिशत में से अड़तालीस प्रतिशत वोट किनको मिला, एक उम्मीदवार को मिला, और वो जो दूसरे उम्मीदवार से ना ग्यारह सौ वोट से जीत गया, तो कुल कितना वोट थे ये बताना है, ठीक है। सबसे पहले इस प्रश्न को सॉल्व करने का तरीका क्या होगा, देखिए किसी भी प्रश्न में जमाना, एक जमाना मतलब प्रश्न कैसे लिखना है, ये जमाना अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है, ठीक है। टोटल सौ प्रतिशत था, उसमें से आठ प्रतिशत ने तो वोट डाला नहीं, बचा हमारे पास क्या बयानवे प्रतिशत, ठीक है, बयानवे प्रतिशत बच गया। तो बयानवे प्रतिशत में एक को कितना मिला है, अड़तालीस मिला है, बचा कितना यहाँ पे अड़तालीस मिला, तो बचा दूसरे को कितना मिला, चौवालीस प्रतिशत मिला, ठीक है। ये ए को मिला और ये बी को मिला, बयानवे प्रतिशत का अड़तालीस प्रतिशत ए को मिला और बयालीस प्रतिशत चौवालीस को मिला। ए जीता है, कितने जीता है, ग्यारह सौ वोट से जीता है, वोट में तो ग्यारह सौ से जीता है, लेकिन यदि प्रतिशत की बात करें तो प्रतिशत में ये चार प्रतिशत से जीता है, ठीक है। तो चार प्रतिशत की वैल्यू क्या ग्यारह सौ के बराबर होगा, ठीक है, क्या चार प्रतिशत की वैल्यू ग्यारह सौ के बराबर होगा। पूछा क्या गया है, कुल वोटर, तो कुल वोटर के लिए हो जाएगा हमारा हंड्रेड प्रतिशत के मान निकालना है, एक निकालने के लिए हम चार से भाग देंगे और हंड्रेड प्रतिशत के लिए ग्यारह सौ से गुना करेंगे, ठीक है। तो ये जाएगा हमारा पच्चीस बार में, ठीक है, ये हो जाएगा हमारा डबल जीरो, पच्चीस एकम पच्चीस, पाँच को लिख लीजिए, दो हाथ किया गया, हाथ मतलब हासिल आ गया, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस और दो सत्ताईस, सत्ताईस हजार पाँच सौ, कहाँ है ऑप्शन हमारा ए में, ठीक है, सत्ताईस हजार पाँच सौ, ये हो गया। अगला प्रश्न है, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, दस प्रतिशत लोगों ने अपना वोट नहीं डाला और कुल डाल डाले गए वोट में से दस प्रतिशत जो वोट अवैध हो गए। जीतने वाले उम्मीदवार को वैध वोट का चौवन प्रतिशत मिला, और वो सोलह सौ बीस वोट से जीत गया। इसमें आपको बताना है कि आंसर क्या होगा, कुल वोट कितने थे, कुल वोट इसमें कितने थे। हम यहाँ लेके चलते हैं, एक ए था और एक बी था। ए को कितना मिला, ए को तो मिला चौवन सौ मिला, सॉरी चौवन प्रतिशत। तो बी को कितना मिलेगा, बी को मिलेगा छियालीस प्रतिशत। अपने आप में सभी है हंड्रेड प्रतिशत, चौवन और छियालीस। अब हम चलते हैं, माना कुल वोट हमारा एक्स था, ठीक है, तो एक्स में से दस प्रतिशत ने तो वोट डाला ही नहीं, तो डाला कितने लोग, अस्सी प्रतिशत ने वोट डाला। याद रखिएगा सब कुछ अपने आप में हंड्रेड प्रतिशत है, ठीक है, सब कुछ अपने आप में हंड्रेड प्रतिशत होता है। यदि दस लोगों ने वोट नहीं डाला, दस प्रतिशत ने, तो नब्बे प्रतिशत लोगों ने वोट डाला। अब नब्बे प्रतिशत ने लोगों तो वोट डाला, लेकिन इस नब्बे प्रतिशत टोटल लोगों में से दस प्रतिशत का वोट अवैध हो गया या फिर अमान्य हो गया, तो नब्बे प्रतिशत का मान्य हुआ होगा या फिर नब्बे प्रतिशत का वैध हुआ होगा। ऐसे शॉर्ट आपको बनाते जाना है, ठीक है। अब क्या कहा गया है ये देखिए, है ना, और वो सोलह सौ बीस से जीत जाता है, ठीक है, यहाँ पे एक टर्म है सोलह सौ बीस से जीत जाता है, जीतता ही कितना से है, सोलह सौ बीस से, लेकिन हम तो अभी तक प्रतिशत की बात कर रहे हैं, तो अंतर कितना है इसमें आठ, मतलब ये आठ प्रतिशत वोट से जीता था। और कितने अंक से जीता था, तो सोलह सौ बीस से। ये हमारा क्वेश्चन जम गया। अब हम आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं। ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो और ये कट गया, ठीक है। यदि मैं x की वैल्यू निकालूं तो नौ गुना नौ गुना चार, ठीक है, इस पूरे जीरो को मैं इधर ट्रांसफर कर देता हूँ तो सोलह सौ बीस और ये डबल फोर टाइम जीरो, ठीक है। x बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा छः सौ अड़तालीस हो जाएगा, छः सौ अड़तालीस बराबर सोलह पाँच टू जीरो इस प्रकार से, ठीक है। अब ये अड़तालीस जो है ये पूरा आपके पच्चीस बार में कट जाएगा, पच्चीस बार में कट जाएगा, आप काट के देख लीजिएगा, ये पूरे आपके पच्चीस बार में कट जाएगा और ये तीन जीरो, ठीक है। तो क्या हो गया हमारा आंसर आया पच्चीस हजार। कितने वोटर्स थे, तो पच्चीस हजार वोटर्स थे। ए की आय बी की आय से, ठीक है, ए की आय है जो बी की आय से तीस प्रतिशत ज्यादा है, तो बी की आय ए की आय से कितना प्रतिशत कम होगी? ये क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है और एग्जाम में परेशान करने वाला है, लेकिन हमारे पास परेशानी का सभी इलाज है, ठीक है। क्या कहा हमने, हमारे पास परेशानी का सभी इलाज है। हम बना लेते हैं ए और ये बी। देखिए यदि किसी के बारे में कहा नहीं गया उसको हम हंड्रेड मानना। ए की आय बी की आय से तीस ज्यादा है, हमको ए के बारे में कहा गया है कि ए की ज्यादा है, बी के बारे में कुछ कहा गया है क्या? कुछ नहीं कहा गया है, तो जो जिसके बारे में कुछ कहा नहीं गया है उसको मानिए हंड्रेड, ठीक है। अब ए की आय तीस ज्यादा है तो सौ में तीस जोड़ दीजिए, हो गया रेशियो बन गया हमारा तेरह रेशियो दस बन गया। अंतर कितना है दोनों में, तो अंतर है तीन का, मतलब ए जो है तीन ज्यादा है बी से, पूछा गया है कि बी की जो आय है ए से कितना प्रतिशत कम है, तो बी की आय कितना कम है, बी की आय है तीन कम है। किससे कि, किससे कम है, ए की आय से। ए की आय कितनी है, तेरह, प्रतिशत में निकालना है तो सोलह। इसमें ना जमाने के लिए कई बार लोग ऊपर नीचे हो जाते हैं बी और आई के। सबसे अच्छा तरीका है इसको बनाने का, देखिए बी की आय ए की आय से है ना, जहां से लगेगा तो उसको नीचे लिखना है तेरह। इसको हम काटेंगे तो हमको मिल जाएगा तेईस सही एक बटे तेरह प्रतिशत, ये हमारा आंसर होगा। अगला प्रश्न है ए की जो आय है बी की आय से तीस प्रतिशत कम है, तो बी की आय ए की आय से कितना प्रतिशत ज्यादा होगा। इसे कहा गया है ए और बी के बारे में चर्चा है। ए की आय जो है बी से तीस कम है, अभी अभी भी हम बी के बारे में बात ए के बारे में बात कर रहे हैं, ए की कम है, बी के बारे में कुछ कहा नहीं गया है तो इसको हम मान लेते हैं सौ। अब कहा गया कि ए की आय कम है तीस, तो सौ में तीस कम करेंगे तो ये हो जाएगा सत्तर, काट दीजिए सेवन रेशियो टेन आ गया। अंतर देखा जाए तो ये तीन का अंतर है, ठीक है, तीन का अंतर है। अब इस लाइन को देखिए, बी की जो आय है ए की आय से कितना ज्यादा है, बी की ज्यादा है ना, तो बी का तो तीन ज्यादा है, कितना ज्यादा है और किससे ज्यादा है, सात से ज्यादा है। प्रतिशत निकालने के लिए सौ से गुना कीजिए, प्रतिशत निकालने के लिए सौ से गुना कीजिए, प्रतिशत निकालने के लिए सौ से गुना करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, ये बयालीस, इसको मान लीजिए तीन सौ और ये हो जाएगा सात, सात एकम सात, सात सात इक्कीस, ठीक है। आ, मेरे ख्याल से इसमें ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा, हम बना के देखते हैं इसमें सात एक सात एकम सात, सात चौके अट्ठाईस, अट्ठाईस हो गया, ये दो बचा, ठीक है, दो बचा, फिर फिर हो जाएगा हमारे इसमें दो बचा ना, सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह बचा हमारे पास यहाँ पे बीस में चार गया तो ये हो गया हमारे पास छः बचा, ठीक है, ये क्या बचा, छः बचा। अब भाग नहीं जाएगा तो क्या आ जाएगा हमारा बयालीस सही, ठीक है, छः बटा सात, ये हमारा आंसर हो जाएगा। ऑप्शन में आपका ये कहीं भी नहीं है, तो इस प्रकार से भी आपका प्रश्न आ सकता है। अगला प्रश्न है ए की आय बी की आय से चालीस ज़्यादा है, ठीक है, ज़्यादा है, बिल्कुल सही है, ज़्यादा है। अब कहा गया है कि जो बी की आय है सी की आय से बीस कम है, तो ए और सी के हमको अनुपात निकालना। सबसे पहले हम ए और बी को पकड़ते हैं, तो ए और बी को, ए की आय चालीस ज़्यादा है, बी के बारे में कुछ कहा नहीं गया है तो बी को हम सौ मानेंगे और ए को मानेंगे ज़्यादा है चालीस तो एक सौ चालीस मानेंगे। जीरो से जीरो काटेंगे, दो से काटेंगे तो सात और ये कट जाएगा पाँच, मतलब ए और बी का रेशियो आ गया सात पाँच। पुनः हमको बी और सी का निकालना है, ठीक है, बी और सी का निकालना है, तो बी की आय जो सी की आय से बीस कम है, सी सी के बारे में कुछ कहा गया क्या, नहीं कहा गया है, तो सी को मानिए सौ और कहा गया बीस कम है मतलब यह अस्सी हो जाएगा। फिर से काटिए, दो से काटेंगे तो ये कट जाएगा चार बार में और ये जाएगा पाँच बार। अब हमको बस रेशियो जमाना है, ए रेशियो B ratio C. A B कितना है, सात रेशियो पाँच है, ठीक है, और बी कितना है तो ये है चार रेशियो पाँच है। अब देखिए यदि मैं यदि आपने मुझसे रेशियो पढ़ा होगा तो मैं हमेशा बताता हूँ, जो खाली स्थान दिख रहा है वहाँ इस पाँच को ट्रांसफ़र कीजिए, ठीक है, यहाँ खाली स्थान दिख रहा है तो इस चार को ट्रांसफ़र कीजिए और सीधा गुणा कर दीजिए। सात चौके अट्ठाईस, पाँच चौके बीस और पाँच में पच्चीस। पूछा गया है ए और सी, तो ए और सी क्या है हमारे पास, अट्ठाईस और पच्चीस, अट्ठाईस और पच्चीस ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। तो thanks for watching this video. यदि आपको जरूर पसंद आया हमारा चैनल, हमारा वीडियो, तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कीजिए ताकि आपको अधिक से अधिक वीडियो समय पर मिलता रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।